Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम अपने चैनल पर डिस्कस कर रहे हैं target LT Commission 2022। इसी के अंतर्गत ये हमारी अगली वीडियो है। इससे पहले भी हमने बहुत सी वीडियोस को डिस्कस करा है। अगर अभी तक आपने उन्हें नहीं देखा है तो आप उन्हें भी देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक दे दिया है प्लेलिस्ट का, वहाँ पर जाकर आप इन्हें चेक कर सकते हो। तो चलिए करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर मैं आज की वीडियो में लाया हूँ प्रमुख निर्गुण संत। तो ये परीक्षा में पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सा ऐसा संत है जो निर्गुण संत काव्यधारा से संबंधित नहीं है, या फिर ऐसा कहा जाता है कि निम्न निम्न में से कौन सा ऐसा कवि है जो संत का राम काव्यधारा से संबंधित नहीं है, या फिर सूफी काव्यधारा से संबंधित नहीं है। उसी के अंतर्गत मैं आज की ये वीडियो लाया हूँ। तो पहले हम डिस्कस करेंगे निर्गुण संत के बारे में। तो यहाँ पर कुछ निर्गुण संत हैं, उनके बारे में लाया हूँ। पहले हैं नामदेव, इसके पश्चात कबीरदास, फिर हैं रविदास या रैदास, फिर हैं धर्मदास, फिर हैं गुरु नानक, दादू दयाल, सुंदरदास, गरीबदास, तुलसी साहब, दरिया साहब, मल्लूक दास, रज्जब दास, स्वामी प्राणनाथ, चरणदास, पलटू साहब, दुलनदास, सहजोबाई, दयाबाई, जगजीवन दास, धरनीदास, अक्षर अनन्य, जमनाथ, सिंगाजी, हरिदास निरंजनी, कमाल, प्राणनाथ और बा, बाबरी साहिबा इत्यादि। तो चलिए इनका जो प्रमुख रचनाकार है इनका समय भी आपको बता देता हूँ। तो जो नामदेव हैं ये इनका समय माना जाता है 1270 के आसपास, पर ये प्रश्न विवादित है। कई बार कबीरदास को इनसे पहले माना जाता है या कई बार नामदास को कबीरदास से पहला माना जाता है। पर जो तथ्य मैंने जुटाए हैं उन जिनके आधार पर मैंने ये नोट्स बनाए थे उनमें जो नामदेव है ये पहले आते हैं, ठीक है ना। 1270 के आसपास इनका समय माना जाता है। फिर है कबीरदास, तो जो कबीरदास हैं इनका समय है तेरह सौ अट्ठानवे। फिर आएंगे रविदास या रैदास, तो इनका समय है चौदह सौ चौदह के आसपास। फिर होंगे धर्मदास, तो जो धर्मदास हैं ये कबीर के शिष्य माने जाते हैं, इनका समय है चौदह सौ अठारह के आसपास। फिर आएंगे गुरु नानक, तो गुरु नानक जी का समय क्या है 1469। फिर है दादू दयाल, इनका समय क्या है ये 1544 के आसपास है इनका समय। फिर सुंदरदास हैं, इनका समय है 1566।
फिर हैं गरीबदास, फिर हैं तुलसी साहब। तुलसी तुलसी साहब से अभिप्राय है जो हाथरस के रहने वाले थे। एक तुलसीदास तो राम भक्ति काव्यधारा से संबंधित है, पर ये तुलसीदास दूसरे हैं, तुलसी साहब दास नहीं, तुलसी साहब इनका नाम। फिर हैं दरिया साहब, इनका समय है सोलह सौ चौहत्तर के आसपास। फिर आएंगे मलूक दास, इनका समय है पंद्रह सौ चौहत्तर के आसपास। फिर है रज्जब दास, इनका समय है पंद्रह सौ सतासठ के आसपास। फिर है स्वामी प्राणनाथ, इनका समय है सोलह सौ तिरपन के आसपास। आगे है चरणदास, पलटू साहब, दुल्हनदास, सहजोबाई, दयाबाई, या इन्हें दयाबोध या जो दयाबाई है इनकी जो रचना है दयाबोध और विनय मालिका, इनकी दो रचनाएं होंगी दयाबाई की, दयाबोध और विनय मालिका। फिर है जगजीवन दास, धरनी दास, अक्षर अनन्य, जमनाथ सिंगाजी, हरिदास निरंजनी, कमाल। तो जो कमाल है ये भी संत काव्यधारा से संबंधित थे, ठीक है, और ये कबीरदास के पुत्र माने जाते हैं। फिर है प्राणनाथ और अंत में होंगी बाबरी साहिबा। आगे है प्रमुख रचनाएं। तो जो ये रचनाएं अक्सर परीक्षा में पूछी जाती हैं, पर आपको पुस्तकों में ये कम ही देखने को मिलती हैं। ये पाश्चात्य काव्यशास्त्र से संबंधित रही हैं। तो चलिए देख लेते हैं। तो जो ये है वर्जीनिया वुल्फ, इनका समय पूछा जाता है कई बार, इनका समय क्या है, तो इनका समय होगा उन्नीस सौ उनतीस। और इनकी जो रचना होगी ये रचना है a room of one's own. क्या है? A room of one's own, ये इनकी प्रमुख रचना मानी जाती है। फिर है सीमोन दी बबुआर, कई जगह बबुआर लिखा होता है, कई जगह बबुआर कुछ भी होता है, पर आपको समझ आना है इनके फीलिंग्स को क्या कह रहा हूँ मैं। इनका समय है उन्नीस सौ उनचास और इनकी जो प्रमुख रचना है दी सेकंड सेक्स या द सेकंड सेक्स इनकी प्रमुख रचना है। फिर है मैरी एलमन, इनका समय है उन्नीस सौ अड़सठ और इनकी जो रचना है थिंकिंग अबाउट वीमेन। ये जो तीन हैं इन्होंने पाश्चात्य काव्यशास्त्र में एक तहलका मचा दिया था। ऐसी ऐसी रचनाएं इन्होंने प्रस्तुत की थी पाश्चात्य काव्यशास्त्र में, जिससे नारी चेतना के लिए नारियों में एक जागृति उत्पन्न हो गई थी, ठीक है। आगे हैं कुछ पाश्चात्य काव्यशास्त्री जिनका समय पूछा जाता है, इनका समय क्या है उनके बारे में बता देता हूँ। फ्रेडरिक नित्शे, तो जो फ्रेडरिक फ्रेडरिक नित्शे हैं इनका संबंध रहा है जर्मनी से।
और इनका समय क्या था? 1844। क्या है? फ्रेडरिक नीत्शे, इनका जो संबंध जर्मनी देश से रहा है और इनका समय है 1144। फिर है कांट, तो जो कांट है इनका समय भी जर्मनी से रहा है, संबंध जर्मनी से रहा है, इनका समय है 1724 ईस्वी। फिर है ज्यां पाल सात्र, तो जो ज्यां पाल सात्र है ये प्रमुख अस्तित्ववादी के तौर पे जाने जाते हैं। इनका संबंध रहा है फ्रांस देश के पेरिस शहर से और इनका समय है 1905। फिर है मार्टिन हाइडेगर, ये भी अस्तित्ववादी थे, इनका समय, समय है 1889 और इनका जो संबंध रहा है जर्मनी देश से रहा है। फिर, फिर है फ्रेंच काफका, तो जो फ्रेंच काफका है ये भी जर्मन देश से संबंधित रहे हैं और इनका समय है 1883 और इन्होंने नोबेल प्राइज़ जीता था, ये भी आपको याद रखना है। फिर है अल्बेर कामू, ये भी अस्तित्ववादी रहे हैं और इनका संबंध अल्जीरिया से रहा है और 1913 इनका समय है और इन्होंने भी नोबेल प्राइज़ जीता था। फिर है एडलिन वर्जीनिया वुल्फ, इनका संबंध यूके से रहा है और इनका समय है 1882 और इनकी प्रमुख रचना हमने पीछे ही देख ली थी, a room of one's own, ये इनकी प्रमुख रचना है। फिर है ऑस्कर वाइल्ड, इनका संबंध रहा है डबलिन से। डबलिन कहाँ है? आयरलैंड में, और इनका जो संबंध आयरलैंड से रहा है और इनकी जो समय है ये है अठारह सौ चौवन ईस्वी। फिर है प्रमुख रचनाकार सोरेन किर्केगार्ड, इनका संबंध रहा है डेनमार्क देश से और इनका समय है 1813 ईस्वी।